बिग बॉस कंडेस्टेंट वनी चपरासी की बीटी 20 की उम्र में ट्यूशन से कम आती है पैसे बिग बॉस के ग्यारवे सीजन में कॉमनर कंडेस्टेंट के तौर पर बिहार की जोती कुमारी इस शो हिस्सा बन गई हैं गरीब फैमली से तालुक रखने वाली जोती के पिता एक चपरासी है शो के फ्रीमियर के दोरान जोती ने ओव उमन्या सौन के साथ एंट्री लीग वहीं सल्मान खान ने 20 साल की जोती का स्वागत किया और उन्हें घर के अंदर पहुँचाया टौपर हैं जोती जोती पढ़ने में काफी होस्यार हैं उन्होंने अपने दस्वी और बार्वी ख्लास में टौप किया था बाद में उन्होंने दिली के हंसराज कॉलेज में एडमिशन लिया जहां से वे हिस्ट्री में ग्रेजुएशन कर रही हैं जोती आयएईस बनना चाहती हैं ऐसे कमाती हैं पौकेटम्नी जोती छुटे बच्चों को टूशन पढ़ाती हैं इसी के जरियेवे अपनी पौकेटम्नी कमाती हैं बता दे, जोती के मुताबिक वो काफी मूफट है, उन्हें जो बुरा लगता है वो मुह पर बोल देती है बच्चपन से एक्टरेस बनना चाहती थी जोती बात अगर जोती के ड्रीम की करें तो वे हमेशा से ही एक्टरेस बनना चाहती थी इसका खुला सावा उन्होंने बिग बॉस के स्टेज पर किया, जहां उन्होंने एक्टिंग का ओडिशन भी दिया जोती की फिवरिट एक्टरेस एश्वरिया राय है, उन्हें एश्वरिया की आँखे बहुत पसंद है प्रीमियर के दौरान उन्होंने बताया की वो एश्वरिया की तरह आँखे और चेहरा चाहती है, हाला की उन्हें दिवका पादुकों की हाइट और हेमा मालनी की आवाज भी काफी पसंद है इस स्ट्रेटाजी से बिग बॉस के घर में रहेंगी जोती जोती का मानना है कि बिग बॉस के घर में ना कोई सेलिब्रिटी है ना ही कोई मामुली आदमी इस घर में सभी बराबर हैं जोती ने इस शो के लिए अपनी खास स्ट्रेटाजी बना कर आई है इस बारे वे कहती हैं मैं सल्मान खान को गुस्सा नहीं दिल्वाना चाहूंगी क्यूंकि गुस्से में सल्मान घर से बाहर निकाल देते हैं बता दे पिछले सीजन में सल्मान कॉंडेस्टन रही प्रियांका जग्गा को बाहर का रास्ता दिखा चुके हैं सल्मान के लिए लाइंग गिफ्ट प्रीमिय के दोरान जोती खास सल्मान खान के लिए गिफ्ट भी लेकर आई थी गिफ्ट में उन्होंने सल्मान के फोटोज का कोलाज बना कर एक बड़ा सा फ्रेम दिया कर दो कर दो कर दोटोच्विफ्ट